हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब channel LWD Job में। प्राथमिक शिक्षक भर्ती Permanent टीचर्स वैकेंसी की बात करेंगे इस वीडियो में, जिसमें 1 अक्टूबर से आवेदन स्टार्ट हो रहे हैं। आपको याद हो 11,000 से भी अधिक पदों की संख्या में वैकेंसी आएगी प्राइमरी टीचर्स के लिए। मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था, इसमें सभी राज्यों के कैंडिडेट बिल्कुल आवेदन कर सकते हैं। कर्मचारी चयन मंडल के द्वारा जो है यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म मांगे गए हैं। प्राथमिक शिक्षक की जो न्यूनतम वेतन जो है यहाँ पर आप लोगों को थंबनेल में दिख रहा होगा कि 25,300 के साथ में महँगाई भत्ता, भर्ती नियम 2018 तथा सामान्य प्रशासन विभाग के दिनांक 12 दिसंबर 2019 के अनुसार परिवीक्षा अवधि में भी वेतन देय होगा, यानी प्रोबेशन पीरियड में भी जो है SALARY मिलेगी। तो लगभग आपकी SALARY जो है ये 40,000, 42,000 तक जो है आप लोगों की यहाँ पर हो जाएगी। चलिए देख लेते हैं किस राज्य की वैकेंसी है जहाँ सभी राज्य के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं और पद जो कि प्राथमिक शिक्षक का है। पद का विवरण जो है प्राथमिक शिक्षक पद की श्रेणी जो है तृतीय श्रेणी, तो 3rdgrade की वैकेंसी है और इसका जो है आयोजन जो है कर्मचारी चयन मंडल भोपाल के द्वारा किया जा रहा है। qualification क्या मांग रहे हैं तो कम से कम 50% अंकों के साथ में हायर सेकेंडरी अथवा इसके समकक्ष तथा प्रारंभिक शिक्षा में 2 वर्ष का डिप्लोमा या उसके समकक्ष, क्योंकि प्राइमरी टीचर्स की वैकेंसी है तो प्राइमरी टीचर्स का आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए। कम से कम 45% अंकों के साथ में हायर सेकेंडरी या इसके समकक्ष तथा राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद विनियम 2002 के अनुसार प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में 2 वर्ष का डिप्लोमा। तो आप जो है यहाँ पर कई ऑप्शन दिए हुए हैं, इनको आप देखते जाएँ। अगर आपके पास जो है ये डिग्री डिप्लोमा है तो काफ़ी अच्छी वैकेंसी है ये और काफ़ी ज़्यादा पदों पर वैकेंसी आई है। कम से कम जो है 50% अंकों के साथ अगर हायर सेकेंडरी है और इसके समकक्ष प्रारंभिक शिक्षा में 4 वर्ष का स्नातक उपाधि B L Ed, B L Ed अगर आपने किया है तो भी आप आवेदन यहाँ पर कर पाएंगे। 50% अंकों के साथ में 12th और विशेष शिक्षा में 2 वर्ष का डिप्लोमा, स्ना या फिर आपने स्नातक की उपाधि और प्रारंभिक शिक्षा में 2 वर्षीय डिप्लोमा अथवा इसके समकक्ष हैं अगर आप, तो भी आप यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। आरक्षित वर्ग जैसे एस सी, एस टी, अन्य पिछड़ा वर्ग, दिव्यांग अभ्यर्थियों को शैक्षणिक योग्यता अंकों में जो है 5% तक की छूट दी जाएगी। ठीक है, जैसे 50% अगर जनरल कैटेगरी से मांग रहे हैं तो आप 45% पर जो है यहाँ पर आप लोगों का आप आवेदन कर सकते हैं। ठीक है, आप जो है बिल्कुल ध्यान से देखें। संस्कृत पाठशाला के प्राथमिक शिक्षक के संबंध में संस्कृत साहित्य या व्याकरण आदि विषय के साथ मान्यता प्राप्त संस्था बोर्ड से उत्तर मध्यमा न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता होगी। इसके अतिरिक्त व्यावसायिक योग्यता में डीएलएड उत्तीर्ण होना भी आवश्यक है। तो अभी आपने देखा डीएलएड वाले, बीएलएड वाले और इसके साथ में विशेष शिक्षा वाले, 2 वर्ष की प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में डिप्लोमा वाले सभी आवेदन कर सकते हैं। कौन आवेदन नहीं कर पाएंगे?
तो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के अनुसार जो 11 आठ 2023 का निर्णय हुआ था कि बीएड वाले जो हैं प्राथमिक शिक्षक बनने के योग्य नहीं होंगे, तो यहाँ पर बीएड कैंडिडेट जो है वो बिल्कुल फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते हैं। वैकेंसी मध्य प्रदेश कर्मचारी चयन मंडल भोपाल के द्वारा जारी की गई है और काफ़ी संख्या में वैकेंसी आई है। प्राथमिक शिक्षक के लिए संयुक्त पात्रता परीक्षा 2024। तो पहले यहाँ पर एक ही परीक्षा होती थी और सिलेक्शन हो जाता था, लेकिन अब कई राज्यों में ऐसा कर दिया है कि पहले पात्रता परीक्षा होगी और उसके बाद जो है शिक्षक भर्ती परीक्षा होगी। ठीक है, तो ये केवल जो है पात्रता परीक्षा है, इसको आप क्लियर कर लेते हैं तभी आप जो नेक्स्ट एग्ज़ाम होगा उसे आप दे पाएंगे और यहाँ पर आप सरकारी शिक्षक बन सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने की प्रारंभिक तिथि जो है 1 अक्टूबर 2024 से है और अंतिम तिथि जो है 15 अक्टूबर 2024 है। आवेदन पत्र में संशोधन करने की प्रारंभिक तिथि अगर कोई मिस्टेक हो जाती है तो वह भी जो है 1 अक्टूबर से लेकर और 20 अक्टूबर 2024 तक रहेगी। परीक्षा कब होगी? तो परीक्षा की तिथि और दिन जो है बिल्कुल डिसाइड है, 10 नवंबर 2024 को हो जाएगी। इसमें जो है अनारक्षित अभ्यर्थियों के लिए, यानी कि जो अनरिजर्व कैटेगरी के कैंडिडेट हैं उनकी जो फीस है वो 500 रुपीज़ है। मध्य प्रदेश से बाहरी राज्य के कैंडिडेट सभी की फ़ीस जो है 500 रुपीज़ है। केवल मध्य प्रदेश के मूल निवासी, एस सी, एस टी, अन्य पिछड़ा वर्ग, ई डब्ल्यू एस, दिव्यांगजन, इनकी फ़ीस जो है 250 रुपीज़ रहेगी। ऑनलाइन परीक्षा पद्धति समय सारणी, तो यहाँ पर परीक्षा दो पाली में ली जाएगी 10 नवंबर को ही, जिसमें कुछ विद्यार्थियों को 7 बजे से 8 बजे तक रिपोर्टिंग टाइम रहेगा और बाकी जो अभ्यर्थी रहेंगे उनका 12:30 से 1:30 बजे तक। ठीक है, सारी चीज़ें पहले से ही डिसाइड हैं, तो आप अगर तैयारी कर रहे हैं सरकारी शिक्षक भर्ती का तो बिल्कुल इस एग्ज़ाम को देना है आपको। सिलेबस जो है वही रहता है जो आप किसी भी राज्य के हैं, आप तैयारी कर रहे हैं पात्रता परीक्षा की शिक्षक बनने के लिए, तो सिलेबस वही रहेगा। अभी आपको सिलेबस भी दिखा दिया जाएगा। यहाँ पर विषय सूची में जो है संयुक्त प्राथमिक शाला शिक्षक पात्रता परीक्षा विभागीय नियम आपको पढ़ने हैं और यहाँ पर जो है पाठ्यक्रम है। ठीक है, अब पाठ्यक्रम में क्या पूछा जाएगा चलिए वो मैं आप लोगों को बता देती हूँ। यहाँ पर जो है SALARY आपको मैंने बता ही दी, न्यूनतम वेतन बेसिक पे जो है 25,300 है और बाकी सरकारी जितने भत्ते होते हैं वो आपको मिलेंगे ही। प्रोबेशन पीरियड में भी जो है यहाँ पर SALARY दी जाएगी।
तो जिन कैंडिडेट का प्राइमरी टीचर बनने का सपना है, बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे होते हैं जो सोचते हैं कि अब इतना दूर जाकर जो है जॉब मिलेगी। तो देखिए, जब मेहनत करते हैं तो जॉब अगर दूर भी मिलती है तो जाना पड़ता है, क्योंकि सरकारी नौकरी पाना जो है इतना सरल नहीं है इस समय। यहाँ पर देखें आप, परीक्षा का जो सेंटर क्या रहेगा, तो बालाघाट, भोपाल, ग्वालियर, इंदौर, जबलपुर, खंडवा, नीमच, रतलाम, रीवा, सागर, सतना, सीधी और उज्जैन। अभी मेरा आप लोगों के लिए यही सलाह है कि अगर आप प्राइमरी टीचर बनने के लिए जो है तैयारी कर रहे हैं, सरकारी शिक्षक बनना चाहते हैं, तो ग्यारह हज़ार पद जो है काफ़ी होते हैं। यहाँ पर देखें, सभी अनिवार्य विषय वस्तु में बाल विकास और शिक्षा शास्त्र, भाषा एक हिंदी या इंग्लिश, भाषा टू हिंदी या इंग्लिश, मैथ्स और ईवीएस, ठीक है। वही जो आप तैयारी कर रहे हैं, किसी भी राज्य के कैंडिडेट हैं, सिलेबस बिल्कुल समान है। डिटेल में सिलेबस जो है यहाँ नीचे दिया गया है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। आप पात्रता परीक्षा क्लियर करें, उसके बाद जो है जो भर्ती प्रक्रिया होगी उसका भी एग्ज़ाम दें, ठीक है। अभी दो तीन राज्यों के अगर आप एग्ज़ाम देते हैं तो सिलेक्शन आपका कहीं ना कहीं तो होगा ही। सरकारी शिक्षक बनने का जो आपका सपना है वो भी पूरा होता है। नोटिफिकेशन पूरा पढ़ने के लिए, अप्लाई करने के लिए ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है, मध्य प्रदेश कर्मचारी चयन मंडल की। आप गूगल पे भी सर्च कर लें, E S B dot M P dot government dot in, ठीक है। आपके सामने ये पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर जो है होम पेज पर आप लोगों को नजर आएगा online form primary school teacher eligibility test 2024, बस इस पर क्लिक कर लेना है। और जो भी इंफॉर्मेशन है जो मैंने आप लोगों को अभी बताई है इस रूल बुक में है, ठीक है। जो एडवर्टीजमेंट लिखा हुआ है तो इसमें वो वाली एडवर्टीजमेंट है जो कि न्यूज़पेपर में पब्लिश की गई थी, शॉर्ट नोटिस, जिसको हम शॉर्ट नोटिस बोलते हैं। यहाँ रूल बुक जो है इस पर अगर आप क्लिक करते हैं तो पूरा नोटिफिकेशन आपके सामने आ जाएगा, ठीक है। इसे आप पढ़ लेंगे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट वैकेंसी के साथ में। Thank you.